हलो दोस्तों दोस्तों आज बात करने जा रहा हूं काफी लोग है दोस्तों जिनके आखे बच्पन में खराब हो जाती है या एक यूआ वस्ता में ही खराब हो जाती है इसका पर्मू कारण दोस्तों जिसके कुछ कारण है वो डिस्कुस करूँगा तो बने रहे हैं वीडियो तो बने रही है वीडियो के साथ तो बात करते हैं चश्मे के बारे में तो शुरू करता हूं दूस्तों वीडियो के बारे में तो चश्मा ने लगाना बहार निकलते समय या बाइक ड्राइव करते समय आखों में धूल और कीड़े चले जाते हैं इससे आखों में इंफेक्श पर लगातार देखना रोज कंप्यूटर मोबाइल या टीवी की स्क्रीन पर लगातार कई गंटे तक देखने से आँखे खराब होने की आशंका बढ़ जाती है तो ऐसी गलती आपको नहीं करना दुस्तों नेश्ट आँखों को रगणना अगर दुस्तों आप अपने आँखों को रगणने से आँखों में जो बैक्टिरिया है वो आँखों तक पहुंच जाते हैं हातों की जो बैक्टिरिया है वो आँखों में पहुंच जाते हैं और इससे आँखों में इंफेक्शन और ऐलर्जी का खत्रा बढ़ जाता है नेश्ट है आँखों को नदोना दिन में कम से कम दो या तीन बार साफ पानी से आँखों को दोना चाहिए इससे इंफेक्शन होने की आशिंका नहीं रहती अगर आप नहीं दोगे तो इंफेक्शन होने की आशिंका बढ़ जाएगी इससे दोस्तों आपकी रोशनी भी असर बढ़ेगा अगर आप दिन में दो तीन बार अपनी आखे दोते हैं तो आपकी आखे सुस्त रहेगी नेक्स बात करते हैं दूसरों का चश्मा यूच करना अगर दूस्तों आखों के नंबर के हिसाब से अलग-अलग चश्मे बनते हैं अगर हम लंबे समय तक किसी दूसरे का चश्मा यूच करते हैं तो इससे सिर्दर्द आखों की रोशनी कम होने का खत्रा बढ़ जाता है इसलिए कभी भी दूस्तों दूसरे का चश्मा यूच नहीं करना है नेक्स टेट नंकिछ बात करते हैं एक्सपईरी दबाओं का यूच करना आख में एक्सपाईरी आइड़ोप्स का यूच करने से इल्रिटेशन और एलर्जी जैसी प्रोब्लम होने लगती है इसलिए जब भी आईडोप एक्सपाईरी डेट जलूर देखे आई ड्रोप का भी बढ़ादें दो आख में तो इस पर एक्सपारी डिट ज़रूर देखनी चाहिए काजल लगाना अच्छा काजल न लगाने और एक दूसरे का काजल लगाने से आखों में इंफेक्शन और एलर्जी हो सकती है इससे आखों की पावर पर भी असर पड़ता है इसलिए आपको अच्छा काजल लगाना दूस्तों खराब काजल और दूसरों का काजल नहीं लगाना है अगर दूस्तों आखों की ये गलतियों से रिलेटेड ये वीडियो पसंद आया तो प्लिस चैनल को सबिस्क्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने फेस्बुक और वाटसब अकाउंट के मात्यम से अपने दूस्तों को भी शेर कीजिए दूस्तों हूँ